जय हिंद, एक बार फिर से आप सभी का exam guruji by arvind sir YouTube channel में तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे वो है यूपी पुलिस या फिर अगर आप दिल्ली पुलिस या फिर गाइस कहा जाए अगर आप UP police assistant operator, radio operator या किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी के अंतर्गत हो या यूपी पुलिस के अंतर्गत हो, मेरे प्यारे भाई आपके लिए ये क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें मैं साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कंप्लीट करने वाला हूं और इसमें हम टाइप नंबर एक को कंप्लीट करेंगे। एंड then ये हमारा तीन चार टाइप में क्वेश्चंस दिया गया है और क्वेश्चन की संख्या जो है बहुत ज़्यादा है, तो हम थोड़े थोड़े करके ये अपनी सीरीज जो है कंप्लीट कर लेंगे। तो आइए आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास की शुरुआत करते हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आज की जो क्लास है ये गाइस कहा जाए तो सबसे ज़्यादा और सबसे बेहतर क्लास है आपकी, तो क्लास को लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। आइए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास। एक बात आपको और बता दें कि इसकी पीडीएफ जो है Telegram channel exam guruji by arvind sir पर मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको जरूर देख लीजिएगा। टाइप नंबर एक में पहला सवाल है आपका सामने। देखिए, जब एक कार की गति दोगुनी कर दी जाती है तब उसको उतनी ही दूरी में रोकने के लिए ब्रेक बल कितना होगा। कहने का मतलब है कि जब कोई कार है और अगर उसकी गति यानी उसका जो वेलोसिटी है, वेग है, या उसकी जो गाइस गति है, चाल है, वो अगर दोगुनी कर देते हैं तो उसको उतनी ही दूरी में रोकने के लिए ब्रेक बल जो है कितना लगाना होगा। जब गति दोगुनी कर दी जाएगी तो ब्रेक बल जो है चार गुना होगा। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, चार गुना या चौगुना। देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप खुद देख सकते हैं। अगला सवाल देखिए आपके सामने क्या कह रहा है, इसको सवाल देखिए समझिए। पानी की सतह पर हल्के रखी गई एक लोहे की सुई उस पर क्यों तैरती है? पानी की सतह पर हल्के से रखी गई एक लोहे की सुई उस पर क्यों तैरती है? सही उत्तर हो जाएगा उसके पृष्ठीय तनाव के कारण। करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, उसके पृष्ठीय तनाव के कारण। कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई आप खुद देख लो यहाँ पे। अगला सवाल है आपके सामने कि रॉकेट को अंतरिक्ष में छोड़ने के लिए उसे कितने न्यूनतम पलायन वेग की आवश्यकता होती है? या फिर सीधे सीधे आपसे एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि पलायन वेग का मान कितना होता है। देखिए यहाँ पे ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं लिखी गई, लेकिन एग्जैक्ट वैल्यू आप ध्यान रखिएगा, एग्जैक्ट वैल्यू जो है वही ग्यारह पॉइंट सिक्स किलोमीटर प्रति सेकंड। अगर कोई भी पिंड अगर इस वेग से फेंका जाता है तो वो पृथ्वी का गुरुत्वीय क्षेत्र छोड़ के बाहर चला जाएगा और फिर दोबारा कभी भी पृथ्वी पर वापस नहीं आएगा। इसे ही कहा जाता है पलायन वेग। ठीक है, तो जो अंतरिक्ष का पलायन वेग होता है ये कितना होता है, ग्यारह पॉइंट छः किलोमीटर पर, ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। लेकिन गाइस यहाँ पे ग्यारह लिखा गया तो आप इतना ही कह सकते हैं। अगला सवाल देखिए आपके सामने है कि शीशे के एक टुकड़े बर्फ सहित बर्फ का एक ब्लॉक या खंड पानी में तैरता है, यदि बर्फ पिघलती है तो पानी का स्तर क्या होगा?
बहुत ईजी सवाल है, बहुत ईजी सवाल है, घना आसान सवाल इसे ही कहा जाता है। शीशे के एक टुकड़े सहित बर्फ का एक ब्लॉक पानी में तैरता है, यदि बर्फ पिघलती है तो पानी का स्तर क्या होगा? अब देखिए शीशी, शीशे का एक टुकड़ा है और साथ में एक बर्फ का टुकड़ा है और वो दोनों पानी में तैर रहे हैं, लेकिन अगर बर्फ का टुकड़ा पिघल जाए तो क्या होगा? भाई कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। कहने का मतलब है कि नो चेंज, यानी उतना ही रहता है। Because आप जानते हैं इसमें नियम जो लगता है वो लगता है आर्किमिडीज का। आप जानते हैं कि अगर कोई भी चीज़ या कोई भी आ, आप वस्तु अगर पानी में डालते हैं तो वो अपने आयतन के बराबर पानी जो है पहले ही बाहर निकाल देती है। उसी प्रकार अपना बर्फ जो है टुकड़ा वो अपना पानी पहले ही निकाल चुका होगा जितना उसका आयतन रहा होगा। शीशे का जो टुकड़ा है वो अपना पानी पहले ही निकाल चुका होगा। तो बर्फ अगर पिघलेगी तो अपने आयतन के बराबर ही पिघलेगी, यानी उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। देख लो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल था। एसएससी सेक्शन ऑफिसर में आया है, सीएचएसएल में आया है, सीएचएसएल में आया है, सीएपीएफ दिल्ली पुलिस में आया है, एसआई एंड सीआईएसएफ की परीक्षा में। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल रहा आपका ये। अगला सवाल है आपके सामने, इसको समझिए। पानी के किसी द्रव्यमान को जीरो डिग्री सेल्सियस से टेन डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने से उसके आयतन में क्या परिवर्तन होगा? क्वेश्चन नंबर पाँच है। पानी के किसी द्रव्यमान को जीरो डिग्री सेल्सियस से टेन डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने में उसके आयतन में वृद्धि जो होगी वह होगा, पहले घटेगा फिर उसमें वृद्धि देखने को मिलेगी। राइट हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, पहले घटेगा उसके बाद वृद्धि। अगला सवाल देखिए आपसे क्या कह रहा है, जब बर्फ के दो घनों यानी दो क्यूब को एक दूसरे के ऊपर दबाया जाता है तो उनके मिलकर एक हो जाने का कारण क्या है? क्वेश्चन नंबर छः मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। क्वेश्चन नंबर छः जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। फिर से समझिए, जब बर्फ के दो घनों यानी दो क्यूब या फिर कहा जाए दो टुकड़े को एक दूसरे के ऊपर दबा के रखा जाता है, यानी कि एक दूसरे के ऊपर रखा जाता है और थोड़ी देर बाद देखा जाता है कि वो दोनों बर्फ के टुकड़े जो हैं वो एक हो चुके हैं, यानी मिल करके एक हो गए हैं, तो इसका कारण क्या है? इसका जो साफ साफ कारण दिख रहा है वो क्या है भाई? सहसंयोजक आकर्षण, यानी कि राइट हो जाएगा डी ऑप्शन, सहसंयोजक आकर्षण। ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपसे कह रहा है कि ऑटोमोबाइल यानी कि मोटर कार में हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्यकरण यानी वर्किंग पर निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत या फिर नियम लागू होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, क्वेश्चन नंबर सेवन। राइट हो जाएगा, इसमें जो नियम लगता है वो लगता है पास्कल का नियम। करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन पास्कल का नियम। समझिएगा, पास्कल जो है गाइस ये होता है दाब का एसआई मात्रक, और ये जो दाब है इसी से संबंधित होता है पास्कल का नियम यानी कि पास्कल लॉज। तो राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड पास्कल का नियम। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन थर्ड बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई आप खुद देख लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ, है ना भाई। अगला सवाल है आपके सामने कि यदि वायु दाब मापी यंत्र यानी कि बैरोमीटर की रीडिंग अचानक तेजी से गिरने लग जाए तो इससे यह संकेत मिलता है कि मौसम में क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एट, बहुत ईजी सवाल है।
अगर वायु दाब यंत्र यानी कि बैरोमीटर, जिसे हम वायु दाब या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर्स को मापते हैं, अगर इसकी रीडिंग अचानक तेजी से गिरने लगे तो इससे हमें संकेत मिलता है कि भाई मौसम जो होगा काफ़ी ज़्यादा तूफानी होगा, यानी मौसम जो है अत्यधिक तूफानी होगा। राइट हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, मौसम अत्यधिक तूफानी होगा। ऑप्शन सेकंड करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने, इसको समझिए। जब बस सहसा मुड़ती है तब बस में खड़ा यात्री बाहर की ओर गिरता है, इसका मुख्य रूप से कारण क्या है? राइट हो जाएगा, जब बस सहसा मुड़ती है तो बस में खड़ा यात्री बाहर की ओर गिरता है, मुख्य रूप से इसका कारण जो है वो है गति का जड़त्व। राइट हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन, गति का जड़त्व। समझिएगा, कभी कभी ये गति का जड़त्व ऑप्शन में ना दे करके आपको दे देगा न्यूटन के गति विषयक का प्रथम नियम। तो गाइज आप उसे भी कर सकते हैं, क्योंकि जड़त्व का नियम जो है उसे ही न्यूटन का गति विषयक का प्रथम नियम कहा जाता है, है ना, यानी लॉज ऑफ इनर्शिया। तो राइट हो जाएगा, गति के जड़त्व के कारण कोई भी अगर यात्री है और अगर वो बस में खड़ा है और बस अगर अचानक से एक मोड़ लेती है तो यात्री जो है वो बाहर की ओर गिर जाएगा, या अगर कहा जाए संभलते संभलते बच ही जाएगा, है ना भाई। तो गति का जड़त्व हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए आगे सवाल देखते हैं। अगला सवाल है आपके सामने। हाँ, एक बात मैं आपको और बता दूं कि भाई जो इसमें मैं सवाल करवा रहा हूं ये टीसीएस द्वारा पूछे गए हैं। टीसीएस जो कि एसएससी का पेपर करवाती है, इसी के द्वारा जितने भी सवाल आपके हैं ये आज के इंपॉर्टेंट हैं ही, क्योंकि इसमें आपके चाहे दिल्ली पुलिस का पेपर हो, चाहे सी एच एस एल का हो, चाहे सी जी एल का हो, चाहे यूपी पुलिस का हो, चाहे UP police radio operator का हो, चाहे कांस्टेबल का हो, या किसी भी गवर्नमेंट जॉब की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई ये, क्योंकि हर एक अच्छे लेवल के सवाल इसमें आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इसके बाद हमारा टाइप सेकंड आएगा, टाइप थर्ड आएगा, टाइप फोर्थ आएगा। और भाई टाइप नंबर एक में आपके कोई मतलब कम सवाल नहीं है, पूरे एक सौ अट्ठासी की नवासी सवाल आपके टाइप नंबर एक में है। फिर इसके बाद टाइप सेकंड आएगा, मतलब बहुत ज़्यादा सवाल हम कंप्लीट करने वाले हैं। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि इसके बाद आपको भौतिक विज्ञान या कहा जाए फिजिक्स के सवाल अलग से कहीं भी कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप पूरी सीरीज देख लेते हैं तो ठीक है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर दस है कि लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ता है, इसका मुख्य रूप से कारण क्या है? लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ता है, कारण जो है क्या है? बहुत इजी सवाल है, घना आसान सवाल है। राइट हो जाएगा केशकीय क्रिया या फिर परिघटना के कारण, या फिर जिन्हें आप कहते हैं केशिकत्व क्रिया। और इसी की वजह से अगर कहा जाए तो जो पानी है ये पृथ्वी के अंदर जाता है, या फिर मेरे प्यारे भाई कहा जाए कि जो आपका मतलब जड़ है वो पानी जो है वो पृथ्वी से लेता है, और लैंप की बत्ती हो गई है तो यहाँ पर है ही, है ना। और जो चिराग होता है या फिर कहा जाए जो आपकी मोमबत्ती होती है, ये सब जो क्रियाएं हैं ये आपकी केशिकत्व क्रिया पर ही आधारित हैं, तो ध्यान रखिएगा ये। अगला सवाल देखिए, तेल की बूंद पानी पर फैल जाती है, इसका मुख्य रूप से कारण क्या है? घना आसान सवाल है, लेकिन हाँ भाई उन्हीं के लिए आसान है जो पढ़ता है।
तेल की बूंद पानी पर फैलती है, कारण जो है यह है कि तेल का पृष्ठ तनाव जो है ये पानी के पृष्ठ तनाव से बहुत ही कम होता है। तो तेल का जो पृष्ठ तनाव है ये पानी से बहुत कम होता है, तो राइट हो जाएगा आपका डी ऑप्शन करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए इसके सामने ये रहा। भाई ये सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और टैक्स असिस्टेंट में भी आया है। सवाल देखिए, कक्षा में अंतरिक्ष यान से भारहीनता की अनुभूति का कारण क्या है? कक्षा में अंतरिक्ष यान में भारहीनता की अनुभूति का कारण है कक्षा में त्वरण बाहरी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के बराबर होता है। राइट हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चाँद पर ले जाया जाए तो क्या परिवर्तन होगा? जब कोई वस्तु है, किसी भी वस्तु है, अगर उसे हम पृथ्वी से चाँद पर ले जाएँ तो क्या परिवर्तन होगा? राइट हो जाएगा कि भार तो बदल जाता है परंतु द्रव्यमान उतना ही रहता है, क्योंकि आप जानते हैं कि द्रव्यमान जो है ये निश्चित होता है। ये द्रव्यमान जो है निश्चित होता है, ये कहीं भी नहीं बदलता, लेकिन भार जो है बदल जाता है क्योंकि वो वहाँ पे जाकर के वन बाई सिक्स हो जाता है, क्योंकि आप जानते ही हैं। अगला सवाल देखिए आपसे क्या कह रहा है, अगला सवाल समझिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपके सामने, जब कोई जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो इसमें से क्या परिवर्तन देखने को मिलता है? जब कोई जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो क्या परिवर्तन होता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन राइट हो जाएगा, वह थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है, करेक्ट हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन, वह थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। देख लो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, S S C C I S F में आया है, S S C Delhi police sub inspector में आया है, दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर 2012 में आया है, फिर इसके अलावा S S C C P S I and A S I Delhi police 2016 में भी आया है। अगला सवाल देखिए जो कि S S C C H S L में पूछा गया सवाल है, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है किसके द्वारा? और एक बात मैं आपको और बता दूं, आप सभी मित्र के लिए ये एक गुड न्यूज़ है, जैसे अगर आप अभी नए जुड़े हैं तो उनको मैं बताना चाहूँगा, ये गाइस पाँच हज़ार से ज़्यादा जीके के क्वेश्चंस की ई बुक है और ये मात्र उनतालीस रुपये में आपको मिल रही है। अगर आप लेना चाहते हैं तो ये नंबर है, इस पर आपको Whatsapp करना है। लेकिन भाई आप पहले इसका ई बुक का डेमो रिव्यू देख लो, कितने बेहतरीन कितने लाजवाब कंटेंट के साथ तैयार की गई है, फिर आप उसे इस खरीद लीजिएगा। पहले समझिए कितनी बेहतरीन तरीके से उसको देखिए। तो एक बार आप यहाँ पर देख लीजिए, ये ई बुक है आपकी, कितने बेहतरीन कितने लाजवाब कंटेंट के साथ तैयार की गई है, पूरे दो सौ इक्यानवे पेज की है। और मैं गाइस एक गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप इस ई बुक को पूरे अच्छे से मन लगा करके पढ़ लेते हैं तो फिर आपको इसके बाद कहीं भी कोई भी जीके पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस बाकी आप इसको रिवाइज करते रहिएगा, ये आपका काम है। बहुत बेहतरीन तरीके से इमेज एंड कलरफुल के साथ बनाई गई है ताकि पढ़ने में मज़ा आए, बोरिंग बिल्कुल भी महसूस ना हो। कोई भी इमेज आप जूम करके देख लीजिए, कोई भी इमेज, जैसे मैं यही आपको जूम करके दिखा देता हूँ, कितने साफ और कितने स्वच्छ आपको दिख रहे हैं। तो बहुत बेहतरीन तरीके से तैयार की गई है। अब ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको कैसी लग रही है। मात्र उनतालीस रुपये में मिल जाएगी। दिए गए WhatsApp number eight nine four eight double six seven six five two, फिर से एक बार सुनिए, eight nine four eight double six seven six five two, इस पर आपको WhatsApp करना है। यहाँ से आपको ये ई बुक मिल जाएगी। इसमें history, geography, economic, constitution, science, physics, chemistry, biology और स्टैटिक जीके के 5000 क्वेश्चन तो मिलेंगे ही, साथ में एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी मिल जाएगा। तो WhatsApp नंबर है eight nine four eight double six seven six five two, इस पर आप WhatsApp करके इसे परचेज कर सकते हैं। मात्र उनतालीस रुपये, नाम मात्र प्राइस, सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के साथ। अब आगे आपकी इच्छा। वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है, ये जो है किसके द्वारा रखी जाती है? सही आंसर हो जाएगा गुरुत्व के द्वारा। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल है कि पहिए में बॉल बेरिंग का काम क्या होता है? पहिए में बॉल बेरिंग का काम होता है गतिज घर्षण को बेलन घर्षण में बदलना। राइट हो जाएगा गतिज घर्षण को बेलन घर्षण में बदलना, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल में जल वाष्प की मात्रा किसके द्वारा या किस रूप में मापी जाती है? इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया सवाल है भाई, जल्दी से बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। तो देखिए समझिएगा, यहाँ पे वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा जो है ये आर्द्रता के रूप में मापी जाती है। सही आंसर हो जाएगा आर्द्रता के रूप में। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर फर्स्ट बता रहे हैं बिल्कुल राइट हो जाएगा। स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में डालने पर क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा? और एक बात मैं आपसे छोटा सा निवेदन करना चाहता हूँ कि अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आने वाली हर एक नई लाइव क्लास की नोटिफिकेशन समय से मिला करे। भाई देखो, सब्सक्राइब करने से बहुत बड़ा बेनिफिट आपको मिलेगा। कोई भी क्लास लाइव होगी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। अगर आपको अच्छी लग रही है तो लाइक कर दो, ताकि मुझे थोड़ा सा ऊर्जा और भी मिल पाए और मैं आपको बेहतरीन क्लासेस दे पाऊँ। तो प्लीज़ मैं आपसे विनम्र निवेदन करता हूँ कि अगर आपको हमारी ये क्लास अच्छी लग रही है भाई तो लाइक ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि आपके लाइक, आपके शेयर और आपके सब्सक्राइब करने से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं आपको बेहतरीन क्लासेस दे पाता हूँ। तो मेरा आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिला करे। स्टील से बनी गोलाकार गेंद को जब मरकरी यानी कि जो पारा होता है उसके पात्र यानी उसके आ, कोई बर्तन है, अगर उसमें हम डालते हैं तो क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा? राइट हो जाएगा मरकरी के पृष्ठ के ऊपर रहेगी, यानी कि जो स्टील से बनी गोलाकार गेंद है यह मरकरी पे ही तैरती रहेगी, जबकि पानी में डालेंगे तो डूब जाएगी। राइट हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्शन। अगला, पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर क्या होता है? पानी के पृष्ठ तनाव में अपमार्जक मिलाने पर क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा? क्वेश्चन नंबर 19 राइट हो जाएगा, घट जाता है, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है, और जल्दी जल्दी बताइए भाई ताकि हम कम समय में जल्दी से कवर कर पाएँ। सवाल है आपके सामने कि जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो द्रव पर क्या प्रभाव पड़ता है? जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो द्रव पर क्या प्रभाव पड़ता है?
राइट हो जाएगा द्रव जो है ये उबलने लगता है, यानी इसका जो क्वथनांक है ये बढ़ जाता है। राइट हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, द्रव जो है ये उबलने लगता है या फिर क्वथनांक जो है बढ़ जाता है, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का क्या कारण है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। दूध के मथने से क्रीम के अलग हो जाने का क्या कारण है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस। राइट हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा अपकेंद्री बल। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा सेकंड ऑप्शन अपकेंद्री बल। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर सेकंड बता रहे हैं अपकेंद्री, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रही है तो उनमें से सबसे अधिक संवेग किसका होगा? निम्न कण यानी कि कोई दो कण है और वो एक ही गतिज ऊर्जा यानी एक ही काइनेटिक एनर्जी के साथ चल रहे हैं तो इसमें संवेग जो है मोमेंटम जो है किसका ज़्यादा होगा? Question number twenty two. Right answer हो जाएगा, इसमें हो जाएगा अल्फा कण का, क्योंकि अल्फा कण जो है इसका जो वेग होता है सबसे ज़्यादा होता है। राइट हो जाएगा आपका फोर्थ ऑप्शन अल्फा कण। अगला सवाल है आपके सामने कि सोडा लाइम की एक बोतल को गर्दन से पकड़ा गया और ऊर्ध्वाधर वृत्त में तेजी से घुमाया गया, बोतल के किस भाग के निकट बुलबुले एकत्रित होंगे? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, जल्दी से बताइए। राइट हो जाएगा गर्दन के निकट, यानी कि जो बोतल का गर्दन होता है यहाँ पे वो आपकी बुलबुले जो हैं ये इकट्ठा होंगे। राइट हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन। अगला सवाल है कि जब हम भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव की ओर जाते हैं तो जी यानी गुरुत्वाकर्षण का जो त्वरण है ये क्या होता है? कहने का मतलब है कि जब हम भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव की ओर जाते हैं तो उसमें जो गुरुत्वाकर्षण है इसमें क्या परिवर्तन देखने को मिलता है? ट्वेंटी फोर नंबर सवाल। जो जी है यानी गुरुत्वाकर्षण का जो त्वरण एक्सेलरेशन है ये बढ़ता है। राइट हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन बढ़ता है। Option number third correct answer हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर थर्ड बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आपसे क्या करें इसको समझिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है आपके सामने, थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा ताकि चार के चारों ऑप्शन आपको दिखें, तो यहाँ पे थोड़ा समझिएगा इसको, आप अभी ना ध्यान दें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को देखिए, रेल की पटरियां अपने वक्र पर किस कारण से बैंक की गई होती हैं? बैंक की गई होती हैं मतलब थोड़ी सी घुमाई होती हैं, ये आपसे कहा जा रहा है। ट्वेंटी फाइव नंबर सवाल है, बैंक जो रेल की पटरियां हैं ये अपने वक्रों पर किस कारण से बैंक की गई होती हैं, ये राइट क्या होगा भाई? इसका कारण है कि रेल गाड़ी के भार के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल को प्राप्त करने के लिए। राइट हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन। अगला सवाल है कि यदि हम किसी पात्र के तल पर द्रव के दाब की गणना करना चाहें तो उसे निर्धारित करने के लिए कौन सी मात्रा अपेक्षित नहीं है? कहने का मतलब है अगर किसी पात्र यानी किसी बर्तन के तल पर द्रव के दाब की गणना हमें करना है तो इसमें से हमें किसकी ज़रूरत नहीं है या हमें किसकी आवश्यकता नहीं है। चार के चारों ऑप्शन देखना आपके लिए ज़रूरी है और जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा।
देखिए द्रव स्तंभ की ऊंचाई तो हमें ज्ञात करनी ही करनी है, ठीक है। द्रव का जो घनत्व है इसका डेंसिटी भी मुझे पता होना चाहिए और इसके जो गुरुत्वाकर्षण जो गुरुत्व के कारण त्वरण है वो भी हमें पता होना चाहिए। पात्र के तल के पृष्ठ का क्षेत्रफल कोई ज़रूरत नहीं है, राइट हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन। ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला सवाल है कि एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? यानी कि एक मकान की छत है और वहां से छत से भूमि की ओर कोई एक पत्थर गिराया जाता है जो कि एक प्रक्षेप्य कार्य बनेगा, उसकी जो गतिज ऊर्जा है, काइनेटिक एनर्जी है, ये अधिकतम कब होगी? ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। राइट हो जाएगा भूमि पर पहुंचने से जस्ट तुरंत यानी पहले। राइट हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन, भूमि पर पहुंचने से तुरंत पहले। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो भी डियर ऑप्शन थर्ड बता रहे हैं बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है? पानी की बूंद का तैलीय पृष्ठ पर ना चिपकने, इसका कारण क्या है? ट्वेंटी एट नंबर सवाल है, जल्दी से बताइए सही उत्तर क्या हो जाएगा। सही उत्तर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा पृष्ठ तनाव। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी पृष्ठ तनाव। अगला सवाल है कि एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? ट्वेंटी नाइन नंबर सवाल है, एक माइक्रोन जो है ये किसके बराबर होता है? सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा zero point zero zero one millimetre, one by इतना होता है, वन बाई एक हज़ार होता है, तो zero point zero zero one millimetre होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका third option, option number C correct answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बल क्षयकारी बल है? गाइस जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए, फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए। और अगर आपको मेहनत अच्छी लग रही है भाई तो लाइक जरूर कर दिया करो, हम मेहनत आपके लिए करें, इतनी जिम्मेदारी आपकी बनती है कि आप क्लास को लाइक कर दिया करो। कौन सा बल एक क्षयकारी बल है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीस का, ये हो जाएगा इसमें घर्षण बल, option number fourth correct answer हो जाएगा घर्षण बल। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है आपके सामने, एक सी स्थूलता के दो पिंडों को एक ही समय पर समान गति से एक मीनार की चोटी से फेंका जाता है। एक पिंड यक्स ऊर्ध्वाधर रूप से नीचे फेंका गया और दूसरा पिंड वाई समतल फेंका गया, तो इसमें से क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा? राइट आंसर हो जाएगा दोनों जमीन पर एक सी गतिज ऊर्जा सहित पहुंचेंगे। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन भार की इकाई नहीं है? थर्टी टू नंबर सवाल है, निम्न में से कौन भार की इकाई नहीं है? देखिए पाउंड इसमें है, ग्राम भी है, किलोग्राम भी है, डाइन जो है गाइस ये आपका नहीं है, क्योंकि डाइन जो है आपका ये होता है सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डाइन। डाइन जो है ये भार की इकाई नहीं है, option number fourth correct answer हो जाएगा। जो भी डियर ऑप्शन नंबर फोर्थ बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। स्वचालित वाहनों के रेडिएटर में प्रतिहिम के रूप में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है?
मेथिल अल्कोहल और H two O, methyl alcohol, methyl alcohol या फिर एथिल अल्कोहल या फिर एथिल अल्कोहल और एच टू ओ। सही आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे इसमें जो स्वचालित वाहन है, स्वचालित वाहन है, इसके रेडिएटर में प्रतिहेम के रूप में मेथिल अल्कोहल के साथ साथ एच टू ओ का भी प्रयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन, जो भी बता रहे हैं मेथिल अल्कोहल और एच टू ओ, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बीमा एम एल टी के पावर माइनस टू ये किसके अनुरूप है या किसके बराबर है? बीमा जो डायमेंशन होता है M L two minus three जो है ये किसके बराबर है, किसके अनुरूप है? राइट हो जाएगा बल के option number first correct answer हो जाएगा बल। एक बाँध की दीवार सबसे ऊपरी भाग के अपेक्षा सबसे निचली भाग पर अधिक मोटी बनाई जाती है क्योंकि दीवार पर पानी द्वारा डाला गया दाब जो है ये किस तरीके से होता है आपको ये बताना है। एक बात मैं आपको और बता दूं कि आज मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं क्योंकि गाइस आज बहुत ही कम समय है हमारे पास और इसी वजह से मैं जल्दी जल्दी क्लास आपकी करवा रहा हूं, ठीक है। तो आज ये चालीस क्वेश्चन मैं कंप्लीट करवा रहा हूं और बाकी बचा जो टाइप नंबर एक का सवाल है वो मैं कल की क्लास में करवाऊंगा। और इसके अलावा गाइस जो आपका type second, type third, type four है, ऐसे मैं आपकी क्लास जो है कंप्लीट करवा दूंगा। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे। और भाई अगर आप आज ये सोच रहे हैं कि मैं जल्दी जल्दी कर, क्लास करवा रहा हूँ तो माफ़ कीजिएगा, आज ये थोड़ी जल्दी है, ठीक है, ताकि मैं जल्दी से कवर कर पाऊँ और आगे काम भी है। तो एक बाँध की दीवार सबसे ऊपरी भाग की अपेक्षा सबसे निचले भाग पर मोटी होती है, इसका कारण क्या है? सही आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा दीवार की गहराई के साथ बढ़ना। सही आंसर क्या हो जाएगा? दीवार की गहराई के साथ बढ़ता है। दाब जो है इसका कैसा होता है? बढ़ता है। अगला सवाल है, वर्षा से कोटों और तंबुओं के लिए सामग्री में जल से गुण का स्रोत क्या होता है? थर्टी सिक्स नंबर सवाल है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा पृष्ठ तनाव। करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। अगला सवाल है आपके सामने, इसको समझिए, थर्टी सेवन नंबर सवाल है, सापेक्ष गुरुत्व निम्न में से किसके अनुपात के बराबर होता है? सापेक्ष गुरुत्व जो है ये किसका अनुपात होता है? थर्टी सेवन नंबर सवाल है। सही आंसर हो जाएगा पदार्थ का घनत्व और जल के घनत्व। पदार्थ के घनत्व और जल के घनत्व के जो रेशियो होते हैं उन्हें आप सापेक्ष गुरुत्व कहेंगे, सापेक्ष गुरुत्व कहेंगे। सही आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। अगला सवाल देखिए आपके सामने है, एक दाब मापी को एक बेलजार में रखा गया, उस बेलजार में वायु को धीरे धीरे निकालने पर क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा? थर्टी एट नंबर सवाल। सही आंसर जो हो जाएगा गाइस आपका यहाँ पे हो जाएगा पारे का स्तर जो है ये बढ़ने लगता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पारे का स्तर जो है ये बढ़ने लगता है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी नाइन नंबर सवाल है, बिलोटन द्वारा हिलाया गया द्रव किसके कारण स्थिर हो जाता है?
सही आंसर हो जाएगा सयांता के कारण। Option number third correct answer हो जाएगा सयांता के कारण। जो भी डियर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल है कि जब किसी पिंड को द्रव में डुबोया जाता है तो उस पर कौन सा बल कार्यरत होता है? सही आंसर हो जाएगा इसमें जो बल कार्यरत होगा ये उत्क्षेप तो होगा ही, साथ में भर भी इसमें कार्यरत होता है, भार भी होता है। राइट हो जाएगा आपका, हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, एक और दो दोनों, उत्क्षेप के साथ साथ भार। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, एक और दो दोनों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, पचास क्वेश्चन कंप्लीट करवा देते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, एक वस्तु का द्रव्यमान भौतिक तुला से मापने पर एक स्थिर लिफ्ट में एम पाया गया। यदि वह लिफ्ट ए के त्वरण यानी एक्सेलरेशन से ऊपर जाने लगे तो उस वस्तु के द्रव्यमान का माप कितना होगा? सीधा सीधा इसका फॉर्मूला होता है और फॉर्मूला इसका क्या होता है, वो होता है भाई शून्य। ठीक है, क्योंकि ये बिल्कुल जीरो होगा। फिर से समझिए, सवाल को समझिए, एक वस्तु का द्रव्यमान है और भौतिक तुला से मापने पर एक स्थिर लिफ्ट में एम पाया गया है, यानी द्रव्यमान जो है ये बिल्कुल एम यानी एम पाया गया है और लिफ्ट जो है वो एक्सेलरेशन ए त्वरण के साथ ऊपर जा रही है। जब द्रव्यमान है और वो ऊपर जा रही है तो जाहिर सी बात है कि उसके द्रव्यमान का जो माप है ये कैसा होगा, जीरो होगा, बिल्कुल शून्य होगा। ध्यान रखिएगा, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला सवाल है आपके सामने कि सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का विमीय सूत्र कौन सा है या क्या है? सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का जो विमीय सूत्र है ये क्या है? राइट हो जाएगा m के पावर माइनस वन, एल के पावर तीन और टी के पावर माइनस दो। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। पदार्थ की तरंग जो है यह किस प्रकार की होती है? पदार्थ के तरंग जो है ये किस प्रकार के होते हैं? फोर्टी थ्री नंबर सवाल है। राइट हो जाएगा दी ब्रॉगली तरंगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। अगला सवाल है कि एक ग्रह की गति का केपलर नियम बताता है कि कालावधि का वर्ग किसके बराबर होगा? सही आंसर हो जाएगा ग्रह की गति, जो ग्रहों की गति का नियम है ये किसने दिया था? जॉन्स केपलर ने दिया था। और उनके अनुसार कालावधि का जो वर्ग है ये उसके अर्ध दीर्घ अक्ष के घन के बराबर होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन। अगला सवाल है, वृत्ताकार पथ के चारों ओर पिंड की गति किसका उदाहरण है? वृत्ताकार पथ के चारों ओर पिंड की गति जो है ये किसका उदाहरण है? सही आंसर हो जाएगा समान वेग और परिवर्ती त्वरण। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका first option. SSC multitasking staff यानी SSC MTS, SSC CGL, SSC CHSL, DEO, LDC, इसके अलावा एसएससी सीजीएल के टीयर फर्स्ट, इसके अलावा एसएससी सीजीएल के टीयर फर्स्ट 2016, इसके अलावा SSC CGL tier first CBC 2017 में ये सवाल आपका पूछा गया है। तो मतलब कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट सवाल बन जाता है। फोर्टी सिक्स नंबर है कि किसी पिंड का वजन किसके केंद्र से प्रतिक्रिया करता है?
सही आंसर हो जाएगा वो जो किसी पिंड का वजन जो है ये किसके केंद्र से प्रतिक्रिया करता है, ये सवाल पूछा गया है। राइट हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। एक पहिया ठेला किसका उदाहरण है? राइट हो जाएगा श्रेणी नंबर दो का option number fourth correct answer हो जाएगा। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते रहते हैं? निम्न घनत्व के कारण, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट होगा। अगला, आपेक्षिक आर्द्रता को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? आपेक्षिक आर्द्रता जो है इसे सदैव परसेंटेज में व्यक्त करते हैं। Option number third correct answer हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने, एक वास्तविक गैस किसमें एक आदर्श गैस के रूप में क्रिया कर सकती है? सही आंसर हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन, निम्न दाब और उच्च ताप। करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, निम्न दाब और उच्च ताप। तो यहाँ पे पचास क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट्स में बताना है। सवाल देखिए, क्वेश्चन फॉर यू है, इसका आंसर आपको ऑफलाइन कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का क्या कारण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर से समझिए, दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का क्या कारण है? इसका आंसर आपको वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो आज की हमारी मेहनत आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी तो लाइक करके जाना, और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो भाई सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन मिला करे। और आपकी ये जो सीरीज है, मैंने कहा ना टाइप नंबर एक, टाइप नंबर दो, टाइप नंबर तीन, टाइप नंबर चार, जितने भी टाइप के सवाल हैं सारे के सारे कंप्लीट करवाएंगे। आज ये अपना टाइप नंबर एक था और इसमें कुछ सवाल आपकी ईजी लेवल के दिए गए थे, तो आप समझ सकते हैं कि अगर आपको ऐसे सवाल ईजी लगे हैं तो अच्छी बात है, और अगर आपको कठिन लगे हैं भाई तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आगे जिस तरीके से आपका टाइप बढ़ता जाएगा उसी तरीके से सवाल की क्वालिटी भी हाई होती चली जाएगी। ठीक है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में इतना ही। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, आप वहां से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कैसी लगी जरूर बताइएगा। मिलते हैं इसके बाद एक और नई खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
नमस्कार, अब जीके विषय का डर हुआ पूरी तरह खत्म। जी हाँ, आप सभी के लिए 5000 प्लस क्वेश्चंस की ई बुक लॉन्च की जा चुकी है। इस ई बुक में आपको history, geography, economic, constitution, science के अंतर्गत फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और स्टैटिक जीके के 5000 प्लस क्वेश्चंस के साथ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे। यह ई बुक आपको इमेज एंड कलरफुल मिलेगी ताकि आपको पढ़ने में मजा आए।
इस ई बुक को आप मात्र थर्टी नाइन रुपये में परचेज़ कर सकते हैं, जिस पे सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। अगर आप अभी परचेज़ करेंगे तो आप मात्र उनतालीस रुपये में खरीद सकते हैं। इसको खरीदने के लिए UPI ID Pooja B C I T zero five at the rate O K S B I पर आपको मात्र उनतालीस रुपये पे करना है, या फिर अन्य डिटेल्स आप WhatsApp number eight nine four eight double six seven six five two पे आप प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ से भी आप परचेज कर सकते हैं। यह ई बुक आपको सभी एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी और आपको सिलेक्शन दिलाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।